बिस्मिल्ला इरह्मान इरहीम असलाम अलेकुम आज मैं आपके साथ तरीका शेयर कर रही हूं कि डीटॉक्स वाटर कैसे बनाया जाता है शीषे का ग्लास या शीषे का जग या शीषे की बोतल लेंगे सबसे पहले तो इसके लिए अब मैं आपको एक ग्लास के लिए जञा बता रही हूं आपको जितना पानी बनानाया आप बना सकते हैं अद्राम अज़ाम इसाफा करते जाहिए गा खीरे के 3 Slices है, तिन Slices काटे में, मैंने बहुत ज़्यादा, मोटे मोटे टुकडे नहीं है, लीमू के 2 Slices है, 1 Slices अधलक का है, 4-5 पुदीने के पत्ते हैं, लेकिन डंडी समेथ लेंगे, डंडी से उतार्गे नहीं लेंगे, 1-2 सorit टुकडा, दाल चीनी का है, ये एक ग्लास के लिए इज़ा हैं, नॉर्मल पानी डालेंगे हम इसमें, अगर मौसम बहुत ज्यादा गरम है तो आप ठंडा पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन कम ठंडा पानी इस्तमाल करिएगा, डेटॉक्स वाटर हमारा त्यार हो गया है, आप इसको कम से कम चार घंटे के लिए इस तरह से छोड़ दीजिए और उसके बाद इस्तमाल कीजिए, सारी रात के बिलिए भी आप बना कर रख सकते हैं, कि पूरी रात आप ये बना कर रखें और सुभा इसको पीना शुरू करें, तो ज्यादा ये एफेक्टिव हो जाता है, ज्यादा जाते हैं इसमें, तो डीटॉक्स वाटर हमारा रेडी टू यूज है, बहुत अच्छा रहता है, गर्मियों में खास तोर पे आपके जिसमें जितने जहरीले मादे होते हैं, उनके खराज में बहुत ज्यादा मदद करता है, वजन कम करने में मदद करता है, आपकी स्किन को फ्रेश करता है, आपके बालों को फ्रेश करता है, तो बहुत अच्छा रहता है यह डीटॉक्स वाटर, तो आप इसको लास्मी ट्राइ करिएगा, कैसा लगा आपको आज का मेरा डीटॉक्स वाटर का बनाने का तरीका, फीडबेक जूर दीजेगा, अगर आपको मेरी वी क्लिक कर लीजिए, ताके हर नहीं आने वाली रेस्पी का अलर्ट सबसे पहले आपको मिल सके, मजीद चैट पर बन जाने वाली मज़ेदा रेस्पी चानने के लिए मेरे चैनल को देखते रहें,